फ्रेंड्स, मैं विकास SHIKSHA OCEAN तथा indian economy की इस मेगा सीरीज की क्लास में आप सभी का स्वागत करता हूं। मेरे साथियों, हम भारतीय अर्थव्यवस्था पढ़ रहे थे और इस भारतीय अर्थव्यवस्था को हम वस्तुनिष्ठ प्रश्नों के माध्यम से समझने का प्रयास कर रहे हैं और इसी के तहत मेरे साथियों हमारी पांच क्लासेस हो चुकी हैं और आज की जो क्लास है यह छठी क्लास है और इस छठी क्लास में है मैं पच्चीस अन्य महत्वपूर्ण अर्थव्यवस्था के क्वेश्चनों के बारे में हम जानेंगे। तो मेरे साथियों, आप सभी लोग इस क्लास को लाइक और शेयर कर दीजिए। जो मेरे नए साथी हैं जिन्होंने अभी तक SHIKSHA OCEAN को सब्सक्राइब नहीं किया है, वे सभी लोग SHIKSHA OCEAN को सब्सक्राइब कर लीजिए और मेरे साथियों बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। मैं इस इसके पश्चात मेरे साथियों आप सभी लोग इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आ, हमारे facebook page की लिंक प्राप्त करेंगे। उस लिंक पर जाकर आप सभी लोग हमारे facebook page को लाइक कीजिए। मेरे साथियों, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ही आप सभी लोग इंस्टाग्राम की इंस्टाग्राम चैनल की भी लिंक प्राप्त प्राप्त करेंगे। उस इंस्टाग्राम चैनल पर जाकर आप सभी लोग हमारे चैनल को फॉलो कर सकते हैं। इसके अलावा साथियों telegram की लिंक भी आपको हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से प्राप्त हो जाएगी। हमारे telegram चैनल को जरूर ज्वाइन कीजिएगा, जहां पर आपको स्टडी मटेरियल प्रोवाइड करवाया जाएगा। इसके अलावा मेरे साथियों इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से ही आपको हमारे ब्लॉग की लिंक भी प्राप्त हो जाएगी और हमारे ब्लॉग पर जा आप हमारे ब्लॉग पर विजिट ज़रूर कीजिएगा इस लिंक के माध्यम से, जहां पर आपको इस क्लास की पीडीएफ प्राप्त होंगे। इसके अलावा भारत के भूगोल की क्लासेस समाप्त हो चुकी है और उसका पूरा पीडीएफ भी आप लोगों को यहां से प्राप्त हो जाएगा। मेरे साथियों इसी ब्लॉग पर आपको भारतीय संविधान के मेगा सीरीज का पीडीएफ भी प्राप्त होगा और ये क्लासेस भी समाप्त हो चुकी हैं। तो साथियों चले जाए आज की क्लास शुरू करते हैं। क्लास शुरू करने से पहले तुरंत आप सभी लोग क्लास को लाइक कर दो, शेयर कर दीजिए और मेरे साथियों याद रखिएगा कल रात्रि दस बजे से हम भारतीय आधुनिक भारत के इतिहास की क्लास शुरू कर रहे हैं और ये पूरी क्लास लाइव रहेगी। जी हाँ मेरे साथियों, रात को दस बजे मैं आपके साथ लाइव रहूँगा और इस लाइव क्लास में हम आधुनिक भारत के इतिहास को पढ़ेंगे और यह जो इतिहास रहेगा इस इतिहास को हम एमसीक्यूज़ के माध्यम से नहीं पढ़ेंगे, इसको हम पूरा सब्जेक्ट के तहत पढ़ने वाले हैं, यानी टॉपिक वाइज पढ़ेंगे, पूरी डिटेल तरीके से सिलेबस के अकॉर्डिंग हम चलने वाले हैं। तो मेरे साथियों आप कल रात्रि दस बजे सभी लोग ऑनलाइन आए आइएगा, मैं ऑनलाइन रहूँगा और हम लाइव क्लास रह क्लास पढ़ेंगे। मैं लाइव रहूँगा कल दस बजे और SHIKSHA OCEAN के प्लेटफॉर्म पर हम आधुनिक भारत के इतिहास को पढ़ेंगे। तो साथियों आपके जितने भी मित्र हों उन लोगों को भी बता दीजिएगा। तो इसलिए आप सभी लोग SHIKSHA OCEAN को ज़्यादा शेयर कीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा। तो चलिए साथियों आज के क्लास हम शुरू करते हैं और आज के क्लास का पहला क्वेश्चन आप सबके सामने मेरे साथियों, पहला क्वेश्चन और इस पूरी मेगा सीरीज का यह क्वेश्चन क्रमांक है एक सौ छब्बीसवां क्वेश्चन। और एक सौ छब्बीसवां क्वेश्चन हमसे ये कह रहा है कि सब्जी तेल तथा भारत की सबसे बड़ी घेर तेल आयात वस्तु रही है। ठीक है, सब्जी तेल भारत की सबसे बड़ी घेर तेल आयात वस्तु रही है। इस संदर्भ में कृपया निम्नलिखित कारणों पर विचार कीजिए। पहला कारण है लाभकारी समर्थन मूल्य के कारण भारत में खाद्य अनाज अधिक उगाया जाता है। दूसरा, भारत में तेल बीज की खेती ज़्यादातर बारिश वाले क्षेत्रों में पर निर्भर है। तीसरा, सब्जी के तेल का आयात लागत प्रभावी रहा है। मेरे साथियों, जब हम बात करते हैं कि भारत में कृषि की, तो आप लोगों को मैं बता दूं, भारत की जो कृषि होती है वह कृषि आपके अधिकांश मात्रा में मानसून के ऊपर निर्भर करती है। मानसून के ऊपर निर्भर करने का तात्पर्य यह है कि बारिश के ऊपर निर्भर करती है। और हम बात करें अभी सब्जी तेल की, यानी हम अभी बात कर रहे हैं जो हम जो फूड ऑयल जिसे हम यूज़ करते हैं सब्जी बनाने में जिस तेल का यूज़ करते हैं उस तेल का हम यूज बात कर रहे हैं, रिफाइंड तेल और मस्टर्ड तेल की हम यहाँ पर चर्चा कर रहे हैं। ठीक है, तो इसका भारत का सबसे बड़ी घेर तेल आयात वस्तु रही है। ठीक है, क्योंकि लाभकारी समर्थन मूल्यों के कारण भारत में खाद्य अनाज अधिक उगाया जाता है। ये बात बिल्कुल सही है, ये कथन बिल्कुल सत्य है साथियों, क्योंकि लाभकारी समर्थन मूल्य के कारण यानी हमारे भारत में इसकी डिमांड ज़्यादा होने के कारण भारत में खाद्य अनाज अधिक उगाया जाता है। ये कथन बिल्कुल आपका सत्य है साथियों, तो ए वाला कथन बिल्कुल सही है। ठीक है, फिर उसके पश्चात दूसरा जो ऑप्शन कहता है, एक पहला जो कथन वो बिल्कुल सही है। दूसरा कथन जो कहता है कि भारत में तेल बीज की खेती ज़्यादातर बारिश वाले क्षेत्र पर निर्भर है। जैसा कि मैंने आप लोगों को बताई है साथियों कि भारत में जो एग्रीकल्चर है वो एग्रीकल्चर मोस्टली एग्रीकल्चर आपके मानसून के ऊपर डिपेंड करता है, यानी बारिश के ऊपर निर्भर करता है। तो दूसरा वाला कथन भी बिल्कुल सही है। अब तीसरा जो है सब्जी तेल का आयात लागत प्रभावी रहा है, ये कथन आपका गलत है। तो तीसरा वाला कथन गलत है, बाकी पहला कथन और दूसरा कथन बिल्कुल सही है। तो इस अनुसार से सही कथन के आधार पर हम ए वाले ऑप्शन हमारा सही होगा। तो याद रखिएगा प्रश्न क्रमांक एक सौ छब्बीस का सही उत्तर हो जाएगा ए वाला। ठीक है साथियों, आप लोगों को समझ में आया पहला क्वेश्चन। चले जी, अगला प्रश्न बहुत अच्छा प्रश्न है मेरे साथियों, अगले प्रश्न पर आप ध्यान दीजिएगा। अगला प्रश्न, भारतीय रिजर्व बैंक, बहुत अच्छा प्रश्न, ध्यानपूर्वक सुनिएगा। भारतीय रिजर्व बैंक के दिशा निर्देशों के अनुसार दिशा निर्देशों के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा निवेश बैंक सबसे अधिक जोखिम मुक्त संपत्ति है? ठीक है, मतलब कि आर बी आई का जो दिशा निर्देश है वह यह कह रहा है कि बैंक का जो पैसा है, ठीक है, बैंक के द्वारा जो निवेश किया जाता है या फिर बैंक के द्वारा जिस क्षेत्र में पैसा लगाया जाता है, ठीक है, वह पैसा या वह क्षेत्र कौन सा है जो अधिक जोखिम मुक्त है, यानी वहां पर जोखिम बहुत कम होता है। देखो, भारतीय अर्थव्यवस्था और बैंक में एक टर्म आती है जोखिम।
जोखिम का मतलब ये होता है कि धन को लगाना। अब जोखिम अधिक और कम, ठीक है, जोखिम अधिक का मतलब होता है कि धन की वापसी के चांस कम होते हैं और जोखिम कम का मतलब होता है कि यहाँ पर धन की वापसी के चांस अधिक है, यानी यहाँ पर धन वापस आ जाएगा। ठीक है, तो जोखिम मुक्त संपत्ति है सबसे अधिक, जो सबसे अधिक जोखिम मुक्त संपत्ति कौन सी? तो होम लोन, सरकारी स्वीकृति सुरक्षाएं या सरकारी सुरक्षाएं या इनमें से कोई नहीं। तो मेरे साथियों याद रखिएगा, जो होम लोन होम लोन होते हैं, ठीक है, होम लोन जो है साथियों, वे होम लोन आपके अधिक जोखिम के क्षेत्र में आते हैं, यानी अधिकांश मात्रा में लोग होम लोन उठाते हैं और वह होम लोन को पे नहीं कर पाते हैं। उसके बाद सरकारी स्वीकृति असुरक्षाएं मतलब कि सुरक्षाएं, ये भी आपके अधिक जोखिम में आती हैं। अब किंतु सरकारी जो सुरक्षाएं होती हैं, यह सरकारी सुरक्षाएं आपके जोखिम मुक्त होती हैं। ठीक है, जोखिम मुक्त का मतलब है कि सरकार के द्वारा पैसा बैंकों को दिया ही जाता है, सरकार कभी भी किसी बैंक के पैसे नहीं खाती है। तो इस अनुसार प्रश्न क्रमांक एक सौ सत्ताईस का सही उत्तर हो जाएगा सी वाला। ठीक है साथियों, चले अब चलते हैं हम अगले प्रश्न की तरफ। प्रश्न क्रमांक एक सौ अट्ठाईस बहुत अच्छा प्रश्न है मेरे साथियों, और ये प्रश्न का उत्तर की तमन्ना मैं आप लोगों से करता हूं और आप प्रयास कीजिएगा इस प्रश्न का उत्तर को लगाने की। प्रश्न हमसे कहता है, फाल्ता विशेष आर्थिक क्षेत्र, फाल्ता विशेष आर्थिक क्षेत्र किस प्रदेश में है? ऑप्शन है राजस्थान, मेघालय, पश्चिम बंगाल या आंध्र प्रदेश। विशेष आर्थिक क्षेत्र यानी सेज, और कौन सा? फाल्ता। फाल्ता एक एरिया है जिसे बनाया गया सेस के अकॉर्डिंग, तो वह किस प्रदेश में है? राजस्थान, मेघालय, पश्चिम बंगाल, आंध्र प्रदेश। आपके अनुसार क्या है उत्तर, क्या हो सकता है? तो आप जरूर कमेंट में बताइएगा कि इसका उत्तर क्या हो सकता है। क्या इसका उत्तर राजस्थान हो सकता है, क्या इसका उत्तर मेघालय हो सकता है, या पश्चिम बंगाल या आंध्र प्रदेश, क्या हो सकता है? तो मेरे साथियों याद रखिएगा इसका सही उत्तर है पश्चिम बंगाल, यानी एक सौ अट्ठाईस का राइट आंसर हो जाएगा सी वाला। ठीक है, फाल्ता विशेष आर्थिक क्षेत्र कहाँ स्थित है आपका? पश्चिम बंगाल में स्थित है। ठीक है साथियों, इसे वर्ष दो हज़ार तीन में विशेष आर्थिक क्षेत्र घोषित किया था। कब किया था इसको? वर्ष दो हज़ार तीन। वर्ष दो हज़ार तीन में इसे आपका क्या घोषित किया? विशेष आर्थिक क्षेत्र फाल्ता, जो कि पश्चिम बंगाल में है। तो प्रश्न क्रमांक एक सौ अट्ठाईस का सही उत्तर हो जाएगा सी वाला, यानी पश्चिम बंगाल। चले जी अगले प्रश्न पर चलते हैं। प्रश्न क्रमांक एक सौ उनतीस। प्रश्न क्रमांक एक सौ उनतीस भी अच्छा, अच्छा प्रश्न है।
निम्नलिखित पर ध्यान दीजिए। प्रत्यक्ष विदेशी निवेश, दूसरा विदेशी संस्थागत निवेश, तीसरा अमेरिकी डिपॉजिटरी रसीदें, चौथा वैश्विक डिपॉजिटरी रसीदें। ठीक है, चार। अब प्रश्न हमसे पूछा जा रहा है विदेशी मुद्रा भंडार के स्रोत के संदर्भ में उपयुक्त में से पोर्टफोलियो निवेश के तहत रखा जाता है। ठीक है, यानी इसका मतलब ये है कि इन चारों में से वह कौन से क्षेत्र हैं जो आपके विदेशी मुद्रा भंडार को बढ़ाने का कार्य करते हैं, जो विदेशी मुद्रा भंडार को बढ़ाने का कार्य करते हैं, ठीक है, जिनको रखा गया है पोर्टफोलियो निवेश के तहत। अब ये पोर्टफोलियो निवेश क्या होता है मैं आपको बता देता हूं। पोर्टफोलियो निवेश का मतलब ये होता है ऐसे निवेशकों का समूह जो विदेशों से भारत में, ठीक है, विभिन्न क्षेत्रों में निवेश करते हैं, स्टॉक एक्सचेंज में निवेश करते हैं, उनको पोर्टफोलियो निवेश कहा जाता है। ठीक है, तो अब हमसे प्रश्न ये है कि भैया ऐसे कौन से क्षेत्र हैं जहां से विदेशी मुद्रा भंडार भरा जाता है और जो कि आपके पोर्टफोलियो निवेश के अंतर्गत हम रखेंगे, यानी पोर्टफोलियो निवेश के अंतर्गत आपके विदेशी मुद्रा भंडार को हमें भरना है, तो वो कौन कौन से क्षेत्र है। तो मेरे साथ पहला जो ऑप्शन है प्रत्यक्ष विदेशी निवेश, यानी आपका एफ डी आई। साथियों एफ डी आई जो होता है ना, यह एफ डी आई प्रत्यक्ष रूप से कंपनी में निवेश करता है, क्योंकि नाम से पता चल रहा है प्रत्यक्ष विदेशी निवेश यानी डायरेक्ट फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट, यह सीधे तौर पर निवेश करता है, कंपनी की हिस्सेदारी खरीदता है। ठीक है, तो ये पोर्टफोलियो नहीं हो सकता। दूसरा विदेशी संस्थागत निवेश, विदेशी संस्था जब निवेश करती है तो यह पोर्टफोलियो के अंतर्गत आता है, क्योंकि पोर्टफोलियो में समूह आ जाता है। अमेरिकी डिपॉजिटरी रसीदें, यह भी आपके पोर्टफोलियो होता है जो विदेशी मुद्रा भंडार को भरने का कार्य करता है। चौथा वैश्विक डिपॉजिटरी रसीदें, यह भी आपका विदेशी मुद्रा भंडार को भरने का एक तरीका होता है जो कि आपका पोर्टफोलियो निवेश के अंतर्गत रखा जाता है। तो आप एक को छोड़ दीजिए, ठीक है, बाकी दो, तीन और चार ये आपके तीनों क्या हैं, पोर्टफोलियो निवेश के अंतर्गत आते हैं। तो इस अनुसार से प्रश्न क्रमांक एक सौ उनतीस का सही उत्तर हो जाएगा दो, तीन और चार। ठीक है साथियों, अगले प्रश्न की तरफ बढ़े। चले अच्छा, अगला प्रश्न, प्रश्न क्रमांक एक सौ तीस। अच्छा प्रश्न है मेरे साथियों, जो लेट आए हैं मैं उनसे कहना चाहता हूं कि हम कल रात्रि दस बजे से आधुनिक भारत के इतिहास के लाइव क्लास शुरू कर रहे हैं, यानी मैं रात्रि कल से रात्रि दस बजे से ऑनलाइन रहूँगा, लाइव रहूँगा आपके साथ, ठीक है। और हम उस क्लास में पढ़ने वाले हैं आधुनिक भारत का इतिहास, तो आप ज़रूर क्लास ज्वाइन कीजिएगा मेरे साथियों, बहुत ज़्यादा मज़ा आने वाला है। उस क्लास में हम मॉडर्न हिस्ट्री को पढ़ेंगे, बहुत अच्छी मॉडर्न हिस्ट्री होती है और मैं बड़ी ही तसल्ली से और बड़े ही प्यार से आप लोगों को वह मॉडर्न हिस्ट्री पढ़ाऊँगा। तो आप ज़रूर क्लास ज्वाइन कीजिएगा, कल रात दस बजे ऑनलाइन आइएगा, लाइव पढ़ेंगे साथियों, आपके सारे डाउट मैं लाइव क्लियर करूँगा, ठीक है। तो आप ज़रूर लाइव आइएगा और ज़्यादा से ज़्यादा क्लास को शेयर कीजिएगा ताकि बड़ी मात्रा में बच्चे लाइव आकर पढ़ सके, ठीक है मेरे मित्रों। तो चलो अब प्रश्न क्रमांक एक सौ तीस की चर्चा हम कर लेते हैं। निम्नलिखित कथनों पर ध्यान दीजिए। पहला कथन, त्वरित सिंचाई लाभ कार्यक्रम कृषि मंत्रालय भारत सरकार का एक कार्यक्रम है। यानी त्वरित सिंचाई का जो एक कार्यक्रम है, यह कार्यक्रम कृषि मंत्रालय का कार्यक्रम है। पहला कथन हमसे यह कह रहा है, ठीक है। दूसरा, यह कार्यक्रम उन्नीस सौ छियानवे सत्तानवे में स्थापित चल रही सिंचाई परियोजना को पूरा करने के लिए राज्यों को वित्तीय सहायता प्रदान करने के लिए लॉन्च किया गया था। यानी इसे उन्नीस सौ छियानवे में लॉन्च किया था और इसका उद्देश्य था कि जितनी भी सिंचाई परियोजना चल रही है उन सिंचाई परियोजना को धन देना, ठीक है, ताकि राज्य सिंचाई परियोजनाओं का उद्देश्यों की प्राप्ति कर सके, ठीक है। तो अब प्रश्न हमसे पूछा जा रहा है कि इन दोनों कथनों में से कौन सा सही कथन है, ठीक है। तो मेरे साथियों एक चीज मैं आपको बता दूं कि ये कथन बिल्कुल सही है कि उन्नीस सौ छियानवे में इस कार्यक्रम की शुरुआत की गई थी जिसका उद्देश्य सिंचाई परियोजना को पूरा करना था, ठीक है। अब पहला जो कथन है वो ये कह रहा है कि यह कृषि मंत्रालय के अंतर्गत चलाया जाता है। तो मेरे साथियों यह कृषि मंत्रालय के अंतर्गत नहीं चलाया जाता, यह चलाया जाता है जल संसाधन मंत्रालय के तहत। यानी त्वरित सिंचाई लाभ कार्यक्रम की शुरुआत कृषि मंत्रालय ने नहीं की है। इस इस पूरे कार्यक्रम की शुरुआत जल संसाधन मंत्रालय के द्वारा की गई थी। तो पहला कथन गलत है जबकि दूसरा कथन बिल्कुल सही है, ठीक है। तो इस अनुसार से प्रश्न क्रमांक एक सौ तीस का सही उत्तर हो जाएगा बी वाला, यानी केवल दो। ठीक है मेरे मित्रों, आप लोगों को क्वेश्चन समझ में आया ना? क्वेश्चन समझ में आया तो इस क्लास को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, शिक्षा ओशन को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। और कल जो लाइव क्लास है जरा उस क्लास में उपस्थित रहकर आधुनिक भारत के इतिहास का लाभ लीजिएगा।
चलें मेरे मित्रों, अब चलेंगे हम अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न भी बहुत अच्छा प्रश्न है, ठीक है, बहुत अच्छे तरीके से आपको समझ में आएगा। प्रश्न क्रमांक एक सौ इकतीस, निम्नलिखित में से कौन सा निम्नलिखित में से कौन सा कमांड एरिया डेवलपमेंट प्रोग्राम, ठीक है, कौन सा प्रोग्राम है, कमांड एरिया डेवलपमेंट प्रोग्राम का मुख्य उद्देश्य था? ठीक है, ऑप्शन है बनाई गई सिंचाई क्षमता के उपयोग में सुधार करना, दूसरा संभावित निर्माण और उपयोग के बीच बनाए गए अंतर को भरना, तीसरा तेज गति से भारत में छोटी सिंचाई योजना शुरू करना। प्रश्न क्या है भैया कि कमांड एरिया डेवलपमेंट प्रोग्राम, ठीक है, इसके उद्देश्य क्या थे? तो मेरे साथियों मैं आपको बता दूं कि कमांड एरिया डेवलपमेंट प्रोग्राम की शुरुआत nineteen seventy four seventy five में की गई थी, ठीक है, nineteen seventy four seventy five में की गई थी। और कमांड एरिया डेवलपमेंट प्रोग्राम मुख्य रूप से जुड़ा हुआ है सिंचाई परियोजनाओं से। किससे जुड़ा हुआ है? सिंचाई परियोजनाओं से। और आपका जो पहला जो कथन है ना साथियों कि बनाई गई सिंचाई क्षमता सिंचाई क्षमता के उपयोग में सुधार करना, ये कथन बिल्कुल सही है, यानी पहला कथन बिल्कुल सही है। इस प्रोग्राम का उद्देश्य यह था कि जितनी भी सिंचाई परियोजना बनाई गई हैं उनकी क्षमताओं के उपयोग में हम सुधार कर सकें, यानी उनकी क्षमता को हम और बढ़ाएं। दूसरा इसका उद्देश्य था कि संभावित निर्माण और उपयोग के बीच बनाए गए अंतर को भरना, यानी वर्तमान में जो परियोजनाएं चल रही हैं और जो परियोजनाएं अभी फाइलों में हैं, इन दोनों के बीच में जो अंतर है, यानी योजना का बनना और इम्प्लीमेंट होने के बीच का जो समय है, इसको कम करना, यानी योजना जल्द से जल्द लागू हो, यह दूसरा उद्देश्य भी रखा गया था। तीसरा उद्देश्य यह था साथियों कि तेज गति से भारत में छोटी सिंचाई परियोजनाओं की शुरुआत करना, ये तीसरा भी उद्देश्य इसी कमांड एरिया डेवलपमेंट प्रोग्राम का रखा गया था। तो इस अनुसार से ये तीनों उद्देश्य आपके इस प्रोग्राम के हैं। तो प्रश्न क्रमांक एक सौ इकतीस का सही उत्तर हो जाएगा डी वाला। ठीक है साथियों, और एक और चीज आप एक्स्ट्रा क्या याद रखेंगे कि कमांड एरिया डेवलपमेंट जो प्रोग्राम है इसकी शुरुआत nineteen seventy four seventy five में की गई थी। ठीक है मेरे मित्रों, तो प्रश्न क्रमांक एक सौ इकतीस का सही उत्तर हो जाएगा डी वाला। चले साथियों, अब चलेंगे हम अगले प्रश्न की तरफ। प्रश्न क्रमांक एक सौ बत्तीस, प्रश्न क्रमांक एक सौ बत्तीस की अगर हम बात करें तो अखिल भारतीय ग्रामीण क्रेडिट समीक्षा समिति उन्नीस सौ उनहत्तर के चेयरमैन कौन थे? ठीक है, क्वेश्चन बहुत आसान है, हमें सिर्फ चेयरमैन का नाम खोजना है, नाम बताना है। तो साथियों इस प्रश्न का उत्तर देने का सभी लोग प्रयास करेंगे, जितने भी ऑनलाइन बैठे हैं वे सभी लोग इस प्रश्न का उत्तर देने का प्रयास करेंगे। प्रश्न हमसे पूछा गया है कि अखिल भारतीय ग्रामीण क्रेडिट समीक्षा समिति उन्नीस सौ उनहत्तर, जबकि ईयर भी हमें बताया गया है कि कौन सी ईयर में, तो उन्नीस सौ उनहत्तर के चेयरमैन कौन थे? ऑप्शन है ए घोष, दूसरा बी वेंकटप्पिया, ठीक है, सी सी जानकी रमन और डी इनमें से कोई नहीं। तो मेरे साथियों इस समिति के जो चेयरमैन थे वो भी उन्नीस सौ उनहत्तर में, तो साथियों वे चेयरमैन थे आपके बी वेंकटप्पिया, ठीक है, वेंकटप्पिया आपके चेयरमैन थे किसके? अखिल भारतीय ग्रामीण क्रेडिट समीक्षा समिति के। तो याद रखिएगा प्रश्न क्रमांक एक सौ बत्तीस का सही उत्तर है बी वाला। चले मेरे साथियों अब चलेंगे हम अगले प्रश्न की तरफ। मेरे साथियों अगले प्रश्न पर चलने से पहले आप लोगों को मैं बताऊं कि हमने हाल ही में जो सुबह ग्यारह बजे जो हमारी क्लास चलती थी भारत के भूगोल, उस भारत के भूगोल की मेगा सीरीज को खत्म कर दिया है, ठीक है, यानी वह क्लासेस पूरी हो चुकी है। तो अभी आपकी ग्यारह बजे कोई क्लासेस है नहीं, और हमने आप लोगों से ये कहा था कि हम प्राचीन भारत के इतिहास की क्लास शुरू कर रहे हैं, वो भी मेगा सीरीज के तहत, ठीक है। तो उसके लिए हमने आपसे समय मांगा था कि आप बताइए कि कौन से समय पर वो क्लास रखी जाए। तो मेरे साथियों आपकी तरफ से वोट कम आ रहे हैं। देखो मित्रों, अगर आप जल्द से जल्द वोट करोगे तो हम जल्द से जल्द क्लास शुरू कर पाएंगे। आपकी तरफ से वोट करने में देरी बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। मेरे को समझ में नहीं आ रहा ये देरी हो क्यों रही है। क्या आप पढ़ना नहीं चाहते क्या? क्या आप लोग ये नहीं चाहते हैं कि एक सब्जेक्ट के बाद दूसरा सब्जेक्ट किसी भी तरीके से शुरू हो? मेरे साथियों मैं आपको बता रहा हूँ, अभी तो हमने शुरुआत करी है, अभी तो हम हर एक पहलू पर, हर एक पॉइंट पर चर्चा करने वाले हैं, यानी हम आपके सामने बहुत सारे प्लान लाने वाले हैं। अगर अभी से आपके अंदर जोश कम हो जाएगा तो फिर हम क्या करेंगे? अभी तो हमें एग्ज़ाम को क्रैक करना है, और एग्ज़ाम को क्रैक करने के लिए हमें मेहनत करनी है, और मेहनत करने के लिए तो साथियों हमें तो पढ़ाई करनी होगी। पढ़ाई करने के लिए तो आप हमें टाइम बताओ ना जल्द से जल्द, ठीक है। तो प्राचीन भारत के इतिहास की क्लास शुरू करवाओ, जल्द से जल्द करवाओ। इसलिए आप सभी लोग वोट करो कि सर इतनी बजे आप क्लास रखिए तो उतनी बजे से हम क्लास शुरू कर दें।
तो फिर जब अगर प्राचीन भारत के इतिहास की क्लास शुरू हो जाएगी तो आपके एक क्लास प्राचीन भारत के इतिहास की रहेगी, एक Economics की क्लास रहेगी और एक क्लास हम लाइव शुरू कर रहे हैं रात को दस बजे आधुनिक भारत के इतिहास की, तो तीन क्लासेस हो जाएगी। और अगर आपकी और डिमांड होगी तो हम और क्लासेस शुरू कर देंगे। आप बिल्कुल निश्चिंत रहिए, घर में बैठकर मस्त शिक्षा ओशन के साथ पढ़ाई कीजिए, लेकिन आप वोट तो करिए, जल्द से जल्द वोट कीजिए। यह वीडियो देखने के बाद तुरंत वोट करेंगे, ठीक है। वोट करने के लिए आपको क्या करना है कि शिक्षा ओशन के यूट्यूब चैनल के प्लेटफॉर्म पर आप जाओगे, ठीक है। शिक्षा ओशन के प्लेटफॉर्म पर आप जैसे ही गए, आपको वहां पर कम्युनिटी एक पेज मिलेगा, उस कम्युनिटी पेज पर क्लिक करके, ठीक है, जैसे कि आप होम पेज पर हो, वीडियो पे जाओगे, प्लेलिस्ट पे जाओगे, प्लेलिस्ट के बगल में जो आपका कम्युनिटी पोस्ट है उस कम्युनिटी पोस्ट में जाना और वहां से आपसे क्वेश्चन पूछा गया है कि प्राचीन भारत के इतिहास की क्लास का समय कितना रखा जाए, और समय आप लोगों से हमने विभिन्न तरीके से पूछा गया, उसमें से जो भी आपको अच्छा लगता उस पर आप क्लिक कर दीजिए, आपका वोट हम तक पहुंच जाएगा, ठीक है। ये आप लोगों को करना है, ठीक साथियों। चले जी, तो ये जरूर याद रख के करिएगा। तो अब प्रश्न क्रमांक एक सौ तैंतीस, राष्ट्रीय सामाजिक सहायता कार्यक्रम प्रारंभ में किस पंचवर्षीय योजना में शुरू की गई थी? यानी वह कौन सी पंचवर्षीय योजना है जिसके तहत राष्ट्रीय सामाजिक सहायता कार्यक्रम की शुरुआत की गई थी, ठीक है। ऑप्शन है पांचवी पंचवर्षीय योजना, छठी पंचवर्षीय योजना, सातवीं पंचवर्षीय योजना या आठवीं पंचवर्षीय योजना। कौन सी पंचवर्षीय योजना के तहत आपके राष्ट्रीय सामाजिक सहायता कार्यक्रम की शुरुआत हुई थी? तो तुरंत आप सभी लोग उत्तर दीजिए कमेंट बॉक्स में। तुरंत सबके जितने भी ऑनलाइन बच्चे बैठे हैं उन सभी ऑनलाइन बच्चों के कमेंट्स आने चाहिए। सभी लोग प्रयास करेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा होगा क्या गलत ही होगा, इसके अलावा कुछ नहीं होगा, ठीक है। तो तुरंत आप सभी लोग प्रयास कीजिए। तो क्या उसका आंसर पांचवी पंचवर्षीय योजना हो सकता है, छठी पंचवर्षीय योजना हो सकता है, सातवीं पंचवर्षीय योजना हो सकता है या आठवीं पंचवर्षीय योजना हो सकता है? क्या इसका सही उत्तर हो सकता है? तो मेरे साथियों याद रखिएगा कि इस प्रश्न का सही उत्तर है आठवीं पंचवर्षीय योजना। जी हाँ साथियों, आठवीं पंचवर्षीय योजना के तहत राष्ट्रीय सामाजिक सहायता कार्यक्रम को प्रारंभ किया गया था। अब जरा आप मुझे कमेंट करके ये बताइएगा कि आठवीं पंचवर्षीय की पंचवर्षीय योजना की शुरुआत कब, कौन से ईयर में की गई थी। ध्यानपूर्वक प्रश्न सुनिएगा कि आठवीं पंचवर्षीय योजना की शुरुआत भारत सरकार ने कौन से ईयर में की थी, उस ईयर को आप कमेंट्स में बताइए। तुरंत बताएंगे, चाहे गलत हो चाहे सही हो, तुरंत जल्द से जल्द बताइए, ठीक है साथियों। चलो, तो प्रश्न क्रमांक एक सौ तैंतीस का सही उत्तर हो जाएगा डी वाला। अब चलेंगे अगले प्रश्न की तरफ। प्रश्न क्रमांक एक सौ चौंतीस, प्रश्न क्रमांक एक सौ चौंतीस की अगर अपन बात करें तो ये कहता है कि निम्नलिखित में से किस पंचवर्षीय योजना में ग्रामीण विकास का खर्च योजना के प्रारूप में कल्पित खर्च से दोगुना था। ठीक है, यानी वह कौन सी पंचवर्षीय योजना है जिसमें ग्रामीण विकास का खर्च, ठीक है, जो आपकी आ, हमने सोचा था जिस खर्च से, उस खर्च से भी आपका दोगुना था। तो छठी पंचवर्षीय योजना, सातवीं पंचवर्षीय योजना और आठवीं पंचवर्षीय योजना, सॉरी नौवीं पंचवर्षीय योजना या दसवीं पंचवर्षीय योजना। तो वह कौन सी पंचवर्षीय योजना थी? तो मेरे साथियों वह पंचवर्षीय योजना थी सातवीं पंचवर्षीय योजना। सातवीं पंचवर्षीय योजना के तहत आपके एक करोड़ अस्सी हजार मतलब एक सौ वन पॉइंट एट करोड़ रुपए की योजना बनाई गई थी, जिसके तहत टू पॉइंट वन करोड़ रुपए इस योजना का लाभ मिलने लग गया, यानी पूरी दोगुनी हो चुकी थी। ठीक है, तो वह जो पंचवर्षीय योजना थी वह पंचवर्षीय योजना सातवीं पंचवर्षीय योजना थी। ठीक है साथियों, तो प्रश्न क्रमांक एक सौ चौंतीस का सही उत्तर हो जाएगा बी वाला। चले मेरे मित्रों, अब चलेंगे हम अगले प्रश्न की तरफ, प्रश्न क्रमांक एक सौ पैंतीस। प्रश्न क्रमांक एक सौ पैंतीस को बहुत अच्छे से समझने का प्रयास कीजिए, बहुत अच्छा प्रश्न है। पहला कथन, विनिवेश अनिवार्य रूप से निजीकरण में परिणाम देता है, यानी विनिवेश से अनिवार्य रूप से आपका निजीकरण हो जाता है। ठीक है, दूसरा, निजीकरण अनिवार्य रूप से संपत्तियों के हस्तांतरण में परिणाम देता है, यानी निजीकरण जिस निजीकरण जब होता है तो उसकी वजह से संपत्तियां हस्तांतरित हो जाती हैं, यानी दूसरे लोगों के हाथ में चली जाती है। ठीक है, अब इन दोनों कथनों में से कौन सा कथन सही है? मेरे साथियों, पहले कथन में शब्द आया है विनिवेश। विनिवेश का मतलब यह होता है कि सरकारी संपत्तियों को खरीदना विनिवेश कहलाता है। सरकारी संपत्तियों में शेयर को खरीदना क्या कहलाता है? विनिवेश कहलाता है। ठीक है, लेकिन एक चीज, पहला कथन क्या कहना है कि विनिवेश की वजह से निजीकरण होता है। तो मेरे साथियों जरूरी नहीं है कि विनिवेशकरण विनिवेशीकरण से ही आपके निजीकरण होता है, या फिर अगर किसी सरकारी कंपनी के शेयर को बेचा जाता है तो इसका तात्पर्य ये नहीं है कि उसका पूर्ण रूप से निजीकरण हो गया। ठीक है, तो पहला कथन आपका गलत हो जाएगा। हाँ, दूसरा कथन आपका बिल्कुल सही ये हो सकता है कि निजीकरण जो होता है वो अनिवार्य रूप से, निजीकरण जो है वह अनिवार्य रूप से संपत्तियों का हस्तांतरण करता है। यानी अगर कोई व्यक्ति आ, किसी आ, दूसरी कंपनी में निवेश करता है, ठीक है, तो उसकी संपत्तियां उसके पास चली जाती हैं। यानी दूसरा जो कथन है वह कथन बिल्कुल सही है, जबकि पहला कथन गलत है। तो इस अनुसार से बी वाला इसका उत्तर सही होगा। ठीक है साथियों, तो प्रश्न क्रमांक एक सौ पैंतीस का सही उत्तर है बी वाला।
अब चलेंगे अगले प्रश्न की तरफ। प्रश्न क्रमांक एक सौ छत्तीस। प्रश्न क्रमांक एक सौ छत्तीस बहुत अच्छा प्रश्न है, जरा ध्यानपूर्वक पढ़िएगा। प्रश्न क्रमांक छत्तीस कहता है कथन और कारण। कथन कहता है सकल घरेलू उत्पाद का वर्ष अंत अनुमान तिमाही अनुमानों की तुलना में अधिक विश्वसनीय है। ठीक है, सकल घरेलू उत्पाद यानी जी डी पी का का जो अंत का जो अनुमान होता है, ठीक है, वह तिमाही अनुमान के तुलना में अधिक विश्वसनीय है। कारण, वर्ष अंत वर्ष के अंत का अनुमान डब्ल्यू पी आई और सी पी आई के समग्र उपायोग पर आधारित होता है। मतलब कथन हमसे ये कह रहा है कि भैया जब हम जी डी पी निकालते हैं तो जी डी पी एक निकलती है पूरी आपके वर्ष की, और एक जी डी पी निकलती है हम तीन महीने की निकालते हैं। ठीक है, तो हमसे ये कहा जा रहा है कि जी डी पी जो विश्वसनीय होती है वह वार्षिक होती न कि तिमाही होती है। ठीक है, तो उसके पीछे कारण ये है कि जितने भी आपके इंडेक्स होते हैं, जितने भी आपके सूचकांक होते हैं, वह सूचकांक आपके वर्ष के अंत में जारी किए जाते हैं। ठीक है, वर्ष के अंत में क्या होते हैं, जारी किए जाते हैं, तो उसी के आधार पर आपके जी डी पी के अनुमान भी निकाला जाता है। ठीक है, तो अब इनमें से कौन सा विकल्प सही है? तो मैं आपको बता दूं कथन और कारण दोनों बिल्कुल सही है। ठीक है, तो अब उसके बाद कथन और कारण दोनों आपका सही है, यानी कथन सही और कारण गलत, ए वाला तो गलत हो जाएगा, कथन गलत और कारण सही, ये वाला भी गलत, सी वाला बिल्कुल सही जा रहा है क्योंकि कथन और कारण दोनों इसमें सही बता रहे हैं। तो प्रश्न क्रमांक एक सौ छत्तीस का सही उत्तर हो जाएगा सी वाला। ठीक है साथियों, चले जी अब चलते हैं हम अगले प्रश्न की तरफ। प्रश्न क्रमांक एक सौ सैंतीस। प्रश्न क्रमांक एक सौ सैंतीस की चर्चा करने से पहले जिन साथियों ने अभी तक भी शिक्षा ओशन की इस क्लास को लाइक नहीं किया है, साथियों शिक्षा ओशन की इस क्लास को लाइक कर दो और क्लास को शेयर कर दीजिए, तुरंत शेयर कीजिए। प्रश्न क्रमांक एक सौ सैंतीस, विदेशी निवेश में सरकारी मार्ग का अर्थ क्या है? ठीक है, विदेशी निवेश में एक शब्द आता है सरकारी मार्ग, इस सरकारी मार्ग का अर्थ क्या होता है? ऑप्शन ए, निवेश केवल सरकार या सरकारी अधिकारियों की पूर्व अनुमति के साथ किया जाता है। ऑप्शन बी, निवेश केवल सरकार या सरकारी कंपनियों के साथ साझेदारी में किया जा सकता है। ऑप्शन सी, निवेश केवल सरकारी कंपनियों में ही किया जा सकता है। ऑप्शन डी, निवेश केवल भारत में एक विदेशी सरकारी निकाय द्वारा किया जा सकता है। प्रश्न क्या है कि सरकारी मार्ग का अर्थ क्या है, किसमें? विदेशी निवेश में। ठीक है, तो अगर आपको किसी को भी इस प्रश्न का उत्तर ज्ञात है तो जरा कमेंट में प्रश्न का उत्तर हमें बताइए।
इसका प्रश्न का उत्तर क्या हो सकता है? क्या ऑप्शन ए बिल्कुल सही है, या ऑप्शन बी बिल्कुल सही है, या ऑप्शन सी या ऑप्शन डी? कौन सा ऑप्शन बिल्कुल इसका सही हो सकता है? सरकारी मार्ग। तो मेरे मित्रों, सरकारी मार्ग का अर्थ यहाँ पर होता है कि निवेश केवल सरकार या सरकारी अधिकारियों की पूर्व अनुमति से ही किया जाता है। ए वाला कथन बिल्कुल इसमें सही है। तो याद रखिएगा, सरकारी मार्ग का तात्पर्य निवेश केवल सरकार या सरकारी अधिकारियों की पूर्व अनुमति के साथ ही किया जाता है। ठीक है मेरे मित्रों, तो प्रश्न क्रमांक एक सौ सैंतीस का सही उत्तर हो गया ए वाला। चले अगले प्रश्न पर चलते हैं। प्रश्न क्रमांक एक सौ अड़तीस, बहुत अच्छा प्रश्न है एक सौ अड़तीस। लागत जन्य स्फीति। लागत जन्य स्फीति का मतलब होता है कि जो आपके वस्तु के निर्माण में जो लागत है, ठीक है, वह लागत का महंगा हो जाना, उसे कहते हैं लागत जन्य स्फीति। ठीक है, तो लागत जन्य स्फीति के बारे में कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन, लागत जन्य स्फीति मजदूरी, किराया, ब्याज दरों आदि जैसे लागतों का एक कार्य है। ठीक है, लागत जन्य स्फीति में आपके लागत का बढ़ जाना यह होता है, और लागत में आपकी मजदूरी भी आती है, किराया भी आता है, ब्याज दर भी आती है, ये सब आता है। दूसरा, डिमांड पुल मुद्रा स्फीति की तुलना में लागत जन्य स्फीति को आसानी से नियंत्रित किया जा सकता है। तीसरा, लागत जन्य स्फीति के मामले में रुपयों की खरीद शक्ति घट जाती है। तो मेरे साथियों, अगर इन कथनों पर हम चर्चा करें तो पहला जो कथन वो बिल्कुल सही है, यानी लागत जन्य जो स्थिति होती है यह मजदूरी, किराया, ब्याज दर आदि जैसे लागत का एक कार्य होता है, यानी लागत जन्य में आपकी मजदूरी भी आती है, किराया भी आता है, ब्याज दर भी आती है और बाकी जो चीजें होती है वह भी आती है। तीसरा जो दूसरा की अगर पर बात करें तो दूसरा कथन बिल्कुल गलत है कि डिमांड पुल मुद्रास्फीति की तुलना में लागत जन्य स्फीति से आसानी से नियंत्रित किया जा सकता है। ऐसा कुछ नहीं होता साथियों कि हम लागत जन्य स्फीति को कंट्रोल कर ले जल्द से जल्द, ऐसा नहीं होता। तीसरा, लागत जन्य स्फीति के मामले में रुपए की खरीद शक्ति घट जाती है, ठीक है, यानी भारत का रुपया जो हो जाता है वह कमजोर हो जाता है, उसकी वजह से, इस रुपये की वजह से हम दूसरे प्रोडक्ट को खरीदने में हम कमजोर पड़ जाते हैं। तो तीसरा वाला कथन भी बिल्कुल सही है। तो इस अनुसार से एक और तीन हमारा बिल्कुल राइट आंसर होना चाहिए। तो इस अनुसार से डी वाला उत्तर हमारा बिल्कुल सही होगा। ठीक है साथियों, तो प्रश्न क्रमांक एक सौ अड़तीस का सही जो उत्तर है वह सही उत्तर होगा डी वाला, केवल एक और तीन। ठीक है साथियों, निम्नलिखित पर ध्यान देना है। अगला प्रश्न है प्रश्न क्रमांक एक सौ उनचालीस। अब प्रश्न क्रमांक एक सौ उनचालीस पर चर्चा करने से पहले जिन साथियों ने अभी तक भी इस क्लास को लाइक नहीं किया है, लाइक करो, शेयर कर दो। और कल रात को दस बजे आप सब ऑनलाइन होने चाहिए, क्योंकि मैं ऑनलाइन रहूँगा, मैं लाइव रहूँगा और लाइव रहकर हम सब पढ़ने वाले हैं आधुनिक भारत के इतिहास को, ठीक है। और इतिहास बहुत अच्छे से पढ़ेंगे, बड़े ही तसल्ली से पढ़ेंगे, इसलिए आप सभी लोग अच्छे से रात को दस बजे ऑनलाइन आ जाइएगा और अच्छे तरीके से हम इतिहास को पढ़ेंगे, ठीक है साथियों। तो चलो अब चर्चा करते हैं अगले प्रश्न की तरफ, प्रश्न क्रमांक एक सौ उनचालीस। निम्नलिखित पर ध्यान दीजिए। जन्म दर, मृत्यु दर, पहला पॉइंट है जन्म दर का और दूसरा पॉइंट है मृत्यु दर का। प्रश्न है नाइनटीन फिफ्टी वन से इन दोनों के बारे में कौन सा कथन सत्य है। नाइनटीन फिफ्टी वन से मतलब कि नाइनटीन फिफ्टी वन जो है से इन दोनों कथनों के बारे में कौन सा कथन सही है अब तक। तो ए वाला कथन कहता है जन्म दर में गिरावट, मृत्यु दर में उतार चढ़ाव। बी वाला ऑप्शन कहता है जन्म दर में उतार चढ़ाव हुआ, मृत्यु दर में गिरावट आई। या सी जन्म दर में वृद्धि हुई जबकि मृत्यु दर में गिरावट आई। या डी जन्म दर और मृत्यु दर दोनों में गिरावट आई। ठीक है, नाइनटीन फिफ्टी वन से, ठीक है, जन्म दर और मृत्यु दर में क्या वेरिएशन हुए हैं, इस वेरिएशन को हमें बताना है। तो आप जरा बताइएगा कि इसका सही उत्तर क्या होगा। क्या ए वाला इसका बिल्कुल सही उत्तर हो सकता है, बी वाला, सी वाला या डी वाला? तो मेरे साथियों आपको मैं बता दूं नाइनटीन फिफ्टी वन के बाद से भारत में बड़ी मात्रा में आपकी जो मेडिकल साइंस है उस मेडिकल साइंस में डेवलपमेंट हुए और मेडिकल साइंस भारत में कहीं आगे बढ़ चुकी है और अनेक बीमारियों से भारत ने भारतीयों की रक्षा की है, ठीक है, इस मेडिकल साइंस ने। तो इसकी वजह से हमारे भारत में ये बात तो है कि मृत्यु दर में गिरावट आ गई है और साथ में आपकी जन्म दर में वृद्धि भी हुई ही है, पॉपुलेशन आपके भारत में बढ़ चुकी है। तो सी वाला कथन बिल्कुल इसका सही जाता है। तो प्रश्न क्रमांक एक सौ उनचालीस का सही उत्तर हो जाएगा सी वाला। ठीक है मेरे साथियों, अगले प्रश्न की तरफ हम चले। प्रश्न क्रमांक एक सौ चालीस। प्रश्न क्रमांक एक सौ चालीस बहुत अच्छा प्रश्न है। जब नई मुद्रा छापकर, जब नई मुद्रा न्यू करेंसी आर बी आई छापती है, जब नई मुद्रा छापकर सार्वजनिक व्यय और सार्वजनिक राजस्व के अंतर को पूरा किया जाता तो हम हम इस स्थिति को क्या कहेंगे? यानी हम नई करेंसी को छापकर सार्वजनिक व्यय, ठीक है, सार्वजनिक व्यय मतलब कि हम भारत के डेवलपमेंट में, भारत के अलग अलग क्षेत्र के डेवलपमेंट में जो व्यय करते हैं, इन्वेस्ट करते हैं, उसे सार्वजनिक व्यय कहते हैं। और सार्वजनिक राजस्व, ठीक है, सार्वजनिक राजस्व का मतलब क्या होता है कि भारतीयों के द्वारा या भारत के अंदर सरकार को दिया जाने वाला टैक्स, दिया जाने वाला टैक्स क्या कहलाता है? सार्वजनिक राजस्व। इन दोनों का अंतर, ठीक है, यानी मतलब एक क्वेश्चन से अपन समझते हैं, एक उदाहरण से समझते हैं। मान लो कि आ, एक वर्ष में भारत भारत के अंदर से भारत सरकार के पास बीस रुपए का राजस्व पहुंचा। कितने रुपए का? बीस रुपए का राजस्व पहुंचा। और एक वर्ष में ही भारत ने सार्वजनिक व्यय के रूप में पच्चीस रुपए खर्च कर दिए। तो आप मुझे बताओ अंतर कितना है? पांच रुपए का अंतर है कि नहीं है? तो यही है। तो अगर हमने नई मुद्रा को छाप कर, यानी पांच रुपए को हमने छाप दिया और इस अंतर को हमने कम किया, तो इस स्थिति को हम क्या कहते हैं? राजकोषीय घाटा, राजकोषीय उत्तेजना, या घाटा वित्त पोषण, या विदेबक संचय। तो इसको क्या कह सकते हैं? क्या इसको राजकोषीय घाटा कहेंगे या घाटा वित्त पोषण कहेंगे? तो मेरे साथियों याद रखिएगा, इससे अपन घाटा वित्त पोषण कहेंगे। ठीक है, वित्त के लिए हम पोषण कर रहे हैं, पोषण के लिए कार्य कर रहे हैं, पैसे को, करेंसी को बचाने के लिए हम कार्य कर रहे हैं, तो घाटा वित्त पोषण कहलाता है। तो प्रश्न क्रमांक एक सौ चालीस का सही जो उत्तर है वह सही उत्तर है सी वाला। ठीक है साथियों, अब अगले प्रश्न की तरफ चलें। प्रश्न क्रमांक एक सौ इकतालीस, प्रश्न क्रमांक एक सौ इकतालीस। ठीक है, इस प्रश्न का आप उत्तर देने का प्रयास कीजिएगा, बहुत अच्छा प्रश्न है, प्रश्न को ध्यानपूर्वक सुनो साथियों। वर्ष उन्नीस सौ इक्कीस को, उन्नीस सौ इक्कीस को भारत के जनसांख्यिकी इतिहास में महान विभाजन के वर्ष के रूप में जाना जाता है। यानी उन्नीस सौ इक्कीस को एक महान विभाजन के रूप में जाना जाता है, किसके लिए? जनसांख्यिकी इतिहास में। उसके बाद भारत में दशक में जनसंख्या वृद्धि दर में मामूली गिरावट है, यानी वह भारत का कौन सा दशक है जिसमें जनसंख्या जो वृद्धि है उसमें मामूली रूप से गिरावट को हमने जाना है। तो उन्नीस सौ इक्कीस से इकतीस, उन्नीस सौ इकतीस से इकतालीस, या उन्नीस सौ इकतालीस से इक्यावन, या उन्नीस सौ इक्यावन से इकसठ, वो कौन सा दशक था, वो कौन से दस साल थे जिसमें आपकी जनसंख्या वृद्धि में आपकी गिरावट को देखा गया था। ठीक है, तो मेरे साथियों आप सभी लोग याद रखिएगा अच्छे से कि वह दशक था उन्नीस सौ इकतालीस से इक्यावन का। जी हाँ साथियों, इस दशक में आपकी जो जनसंख्या वृद्धि थी, यह जनसंख्या वृद्धि आपके गिरावट, मामूली गिरावट को हमें देखने को मिला था। ठीक है मेरे मित्रों, तो प्रश्न क्रमांक एक सौ इकतालीस का सही उत्तर हो जाएगा सी वाला। चलिए अब चलेंगे हम अगले प्रश्न की तरफ। प्रश्न क्रमांक एक सौ बयालीस बहुत अच्छा प्रश्न है और यह प्रश्न आप सभी लोग उत्तर देने में सक्षम हैं, यानी इस प्रश्न का उत्तर आप सभी लोग दे सकते हैं, मुझे पूरा विश्वास है। और जितने भी बच्चे ऑनलाइन हैं वे सभी लोग इस प्रश्न का उत्तर देने का प्रयास करेंगे। ठीक है, प्रश्न क्रमांक एक सौ बयालीस कहता है कि निम्नलिखित में से कौन सा भारत सरकार की तरफ से न्यूनतम समर्थन मूल्य तय करता है? मतलब कि वह कौन है जो भारत सरकार की तरफ से न्यूनतम समर्थन मूल्य तय करता है? ऑप्शन है कृषि मंत्रालय, ऑप्शन बी है आर्थिक कार्य संबंधी मंत्रिमंडल समिति, ऑप्शन सी कृषि लागत और मूल्य आयोग, और डी है इनमें से कोई नहीं। तो प्रश्न भी आपको समझ में आया और ऑप्शन भी आप लोगों के सामने है, तो जरा बताइएगा कि कौन न्यूनतम समर्थन मूल्य तय करता है। आप सभी के सामने दस सेकंड का समय है। तो मेरे साथियों, भारत में न्यूनतम समर्थन मूल्य को जो तय करता है वह कृषि मंत्रालय नहीं है, वह आर्थिक कार्य संबंधित मंत्रिमंडल समिति भी नहीं है साथियों, वह है कृषि लागत और मूल्य आयोग। जी हाँ, सी वाले में जो ऑप्शन में लिखा हुआ है कृषि लागत और मूल्य आयोग, यह बिल्कुल सही है। तो प्रश्न क्रमांक एक सौ बयालीस का सही उत्तर हो जाएगा सी वाला। ठीक है साथियों, अगले प्रश्न की तरफ चलें। अगला प्रश्न, प्रश्न क्रमांक एक सौ तिरालीस, समुद्री उत्पाद निर्यात प्राधिकरण, समुद्री उत्पाद निर्यात प्राधिकरण की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ सत्तर, उन्नीस सौ बहत्तर, उन्नीस सौ छिहत्तर या उन्नीस सौ अठहत्तर? कब भारत में समुद्री व्याप समुद्री उत्पाद निर्यात विकास प्राधिकरण की स्थापना हुई थी? ठीक है, तो आप जल्द से जल्द इस प्रश्न का उत्तर कमेंट में देने का प्रयास कीजिए। यार तुरंत बताओ, ऑप्शन तुरंत बताओ, सभी लोग ट्राई करो यार, ऐसा क्या करते हो? पांच से छह बच्चे ही इससे प्रयास करते हैं, बाकी सब बैठ के देखते हैं। आप सभी लोग ट्राई करा करो, ठीक है, ज्यादा से ज्यादा गलत ही होगा, इसके अलावा कुछ नहीं होगा। ठीक है, चले जी, तो अगर हम इस प्रश्न के उत्तर पर हम चलें तो साथियों उन्नीस सौ अठहत्तर इसका गलत उत्तर है, छिहत्तर भी गलत है, बहत्तर भी गलत है, जबकि उन्नीस सौ सत्तर बिल्कुल सही है। उन्नीस सौ सत्तर में ही स्थापना की गई थी। ठीक है, सरकार की यह एक कंपनी है, इसकी स्थापना आपका बीस जुलाई को की गई थी। कब की गई थी साथियों? ठीक है, बीस जुलाई को की गई थी, उन्नीस सौ सत्तर में इसकी स्थापना हुई थी। और इसका जो मुख्यालय है, इसका मुख्यालय है कोच्चि में। कहाँ है साथियों? कोच्चि में, याद रखिएगा।
चले अगले प्रश्न की तरफ चलते। प्रश्न क्रमांक एक सौ चवालीस, बहुत अच्छा प्रश्न है। Focus L A C scheme निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? यानी एक यो, यो, एक प्रकार की योजना है एल ए सी स्कीम, यह किससे संबंधित है? तो निर्यात का विकास से है, या हस्तशिल्प उद्योग का विकास से है, कृषि से है, या समुद्री भोजन उत्पाद से है। तो याद रखिएगा कि focus L A C scheme जो है यह निर्यात का विकास से संबंधित है, यानी प्रश्न क्रमांक एक सौ चौवालीस का सही उत्तर हो जाएगा ए वाला। ठीक है, चलो अगले प्रश्न पर चलेंगे। अगले प्रश्न पर चलने से पहले मैं एक बार पुनः आप लोगों को बता दूं कि कल दस बजे से हम आधुनिक भारत के इतिहास की क्लास की शुरुआत कर रहे हैं और यह क्लास पूरी तरीके से लाइव रहेगी। हम लाइव भारत के इतिहास को पढ़ने वाले हैं, आधुनिक भारत के इतिहास को पढ़ेंगे, प्रश्न उत्तर के माध्यम से नहीं पढ़ेंगे, सिलेबस के अकॉर्डिंग पढ़ेंगे। तो क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, लाइक करना और फिक्स दस बजे ऑनलाइन आ ही जाना, ठीक है, लेट मत आना। फिक्स दस बजे आपका मैं वेट करूंगा, ठीक है। चलो, तो प्रश्न क्रमांक एक सौ पैंतालीस, निम्नलिखित पर ध्यान दीजिए। पहला, आयकर के मुख्य आयुक्तों के फैसलों और आदेशों के खिलाफ अपील सुनवाई। दूसरा, प्रत्यक्ष करों के लेवी, मूल्यांकन, संग्रह और प्रवर्तन के संबंध में विवादों का न्यायिक निर्णय। तीसरा, माल पर सीमा शुल्क और केंद्रीय उत्पाद शुल्क के कर्तव्यों की दरों के संबंध में विवादों का न्यायिक निर्णय। प्रश्न हमसे पूछा जा रहा है कि उपरोक्त में से कौन सा राष्ट्रीय कर प्राधिकरण के कार्यों में आता है। ठीक है, यानी तीन में से वह कौन कौन से उद्देश्य हैं या कार्य हैं जो आपके राष्ट्रीय कर प्राधिकरण के अंतर्गत आते हैं। तो पहला अगर हम देखें कि आयकर के मुख्य आयुक्त और फैसले और आदेशों के खिलाफ अपील की सुनवाई, तो साथियों याद रखिएगा यह इस प्राधिकरण के अंतर्गत नहीं आते हैं। जबकि दूसरे में बताया गया है प्रत्यक्ष करों की लेवी, यानी करों को लेना, मूल्यांकन करना, उनका आकलन करना, संग्रह करना, प्रवर्तन करना संबंधित जो विवाद होते हैं, यह विवाद आपके राष्ट्रीय कर प्राधिकरण के अंतर्गत आते हैं। तीसरा, माल पर सीमा शुल्क, केंद्रीय उत्पाद शुल्क कर्तव्यों की दर के संबंध में विवाद जो होते हैं, यह विवाद भी आपके राष्ट्रीय कर प्राधिकरण के अंतर्गत आते हैं। ठीक है, केवल आपके आयुक्तों के फैसले जो होते हैं उन फैसलों की अपीली सुनवाई इसके अंतर्गत नहीं आती है। तो इस अनुसार से प्रश्न क्रमांक आपके एक सौ पैंतालीस का सही उत्तर हो जाएगा बी वाला, यानी दो और तीन इसका बिल्कुल सही है। ठीक है साथियों, अगले प्रश्न की तरफ बढ़े। प्रश्न क्रमांक एक सौ छियालीस, रिजर्व प्रतिस्थापन अनुपात निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? रिजर्व प्रतिस्थापन अनुपात किससे संबंधित है? बैंकिंग उद्योग, रसायन उद्योग और उर्वरक उद्योग, तेल और गैस उद्योग या सीमेंट उद्योग है, यानी वह कौन सा उद्योग है जिसमें आपके कंपनी के पास रिजर्व प्रतिस्पादन अनुपात का पैमाना होता है। ठीक है, यह एक प्रकार का पैमाना है। तो मेरे मित्रों याद रखिएगा, यह जो पैमाना होता है यह पैमाना तेल और गैस उद्योग में होता है। ठीक है, और इसी रिजर्व प्रतिस्पादन अनुपात के पैमाने के आधार पर ही यह तेल और गैस का उत्पादन करते हैं। ठीक है साथियों, तो प्रश्न क्रमांक एक सौ छियालीस का सही उत्तर हो जाएगा सी वाला। ठीक है मित्रों, चलो जी अब चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। भारतीय स्टेट बैंक की सहायक कंपनियां जितनी भी थी, ठीक है, भारतीय स्टेट बैंक जो है, इस स्टेट बैंक की जितनी भी सहायक कंपनियां थी उन सभी कंपनियों का राष्ट्रीयकरण कब किया गया था? तो नाइनटीन फिफ्टी सिक्स में किया था, फिफ्टी नाइन में, सिक्सटी वन में या सिक्सटी सेवन में। टू the point question है साथियों, तो याद रखिएगा कि एस बी आई की जितनी भी सहायक कंपनियां थी उन सभी सहायक कंपनियों का राष्ट्रीयकरण नाइनटीन फिफ्टी नाइन में कर दिया गया था, यानी एक सौ सैंतालीस का सही उत्तर हो जाएगा बी वाला। एक सौ अड़तालीस, सुनहरी क्रांति निम्नलिखित में से सर्वाधिक संबंधित है, यानी सुनहरी क्रांति जो है यह किससे संबंधित है? ऑप्शन ए राष्ट्रीय सोलर मिशन से, ऑप्शन बी राष्ट्रीय बागवानी मिशन से, ऑप्शन सी स्वच्छ कोयला प्रौद्योगिकियों पर राष्ट्रीय मिशन, ऑप्शन डी राष्ट्रीय बांस मिशन। तो आप बताइएगा कि सुनहरी क्रांति किससे संबंधित है, जरा तुरंत आप सभी लोग इस प्रश्न का उत्तर कमेंट में बताइए। ठीक है, फिर उसके बाद मैं आप लोगों को बताता हूं कि इसका उत्तर सही क्या होगा। क्रांति कौन सी है? सुनहरी क्रांति। ठीक है, क्या इसका ऑप्शन ए हो सकता है, बी ऑप्शन सही हो सकता है, सी या डी? ठीक, कौन सा ऑप्शन हो सकता है? तो जरा सुनो कि जो सुनहरी क्रांति होती है ना, ये फलों के उत्पादन से संबंधित है। ठीक है, किससे संबंधित? फलों के उत्पादन। और फल तो राष्ट्रीय सोलर मिशन के अंतर्गत आ नहीं सकते। ठीक है, ये राष्ट्रीय बांस मिशन के अंतर्गत तो नहीं आएंगे फल। ठीक है, बांस तो कभी फल है नहीं। ठीक है, तीसरा स्वच्छ कोयला प्रौद्योगिकी पर राष्ट्रीय मिशन। ठीक है, कोयला तो आपका फल है नहीं, जबकि फल किसके अंतर्गत आते हैं? बाग के अंतर्गत आते हैं, यानी राष्ट्रीय बागवानी मिशन इसका सही उत्तर होगा। प्रश्न क्रमांक एक सौ अड़तालीस का सही उत्तर आपका बी वाला है। ठीक है मित्रों, चलो जी प्रश्न क्रमांक एक सौ उनपचास। साथियों प्रश्न क्रमांक एक सौ उनपचास को हम नहीं पढ़ेंगे क्योंकि यह थोड़ा सा टाइपिंग में हमसे मिस्टेक हुई है, इसकी वजह से हम इस प्रश्न के ऊपर चर्चा नहीं करेंगे। ठीक है, तो हम अगले प्रश्न की हम चर्चा करेंगे, प्रश्न क्रमांक एक सौ पचास। और प्रश्न क्रमांक एक सौ पचास जो है यह आज की क्लास का आखिरी प्रश्न रहेगा। ठीक है, तो देखते हैं कि एक सौ पचास प्रश्न हमसे क्या कहता है।
निम्नलिखित पर ध्यान दीजिए, गेहूं, चावल, मोटे अनाज व दाल, ठीक है, इनमें से कौन सी फसलें पूर्ण रूप से खाद्य फसलों को प्रदर्शित करती हैं? ठीक है, कौन कौन सी फसलें आपके खाद्य फसलों को प्रदर्शित करती हैं? गेहूं, चावल, मोटे अनाज और दाल। और ये बहुत अच्छा प्रश्न है, बहुत इजी प्रश्न है, आप सभी लोग इस प्रश्न का उत्तर देने में सक्षम हैं। तो जरा बताइएगा कि इनमें से कौन कौन सी फसलें आपके खाद्य फसलों के अंतर्गत आती हैं और कौन सी नहीं आती है। तो जब हम खाद्य फसलों की बात करें तो गेहूं को हम खाते हैं तो खाद्य फसल हुई, चावल को भी हम भोजन के रूप में ग्रहण करते हैं तो चावल भी हो गया, मोटे अनाज को भी भोजन के रूप में ग्रहण करते हैं तो ये भी खाद्य हो गया, जबकि दाल को भी हम भोजन के रूप में ग्रहण कर रहे हैं। तो इस अनुसार से डी वाला जो है इसका सही उत्तर होगा एक, दो, तीन और चार इसका सही उत्तर। ठीक है साथियों, चलो जी, तो प्रश्न क्रमांक एक सौ पचास का सही उत्तर हो जाएगा डी वाला। तो इस प्रकार से आप सभी लोगों ने इस इतिहास, इस अर्थव्यवस्था की क्लास में आगे के जो क्वेश्चन थे उन क्वेश्चनों के बारे में चर्चा की है। तो मेरे साथियों, आप सभी लोग प्राचीन भारत के इतिहास की क्लास के लिए जरूर वोटिंग करो, जल्द से जल्द वोटिंग करो ताकि हम उसकी क्लास भी जल्द से जल्द शुरू कर सकें। और बाकी हम भारत आधुनिक भारत के इतिहास की क्लास तो हम कल से शुरू कर ही रहे हैं, दस बजे लाइव क्लास रहेगी साथियों ये, ठीक है। तो मैं आपके सामने रात को दस बजे लाइव रहूंगा और लाइव क्लास के तहत हम इसको मॉडर्न हिस्ट्री को पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो आप सभी लोग इस वीडियो को लाइक कर दो और वीडियो को शेयर कर दो और शिक्षा ओशन को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो और बेल आइकन को प्रेस करवाओ, सब्सक्राइब करवाइए ताकि आप सभी लोग अधिकांश मात्रा में हमारे प्रयासों का लाभ ले सके। हमें बहुत खुशी होगी, इसलिए आप सभी लोग शिक्षा ओशन को शेयर करो, ठीक है, सब्सक्राइब करो, बेल आइकन को प्रेस करो। तो मेरे साथियों आज के लिए इतना ही, मुलाकात करते हैं अगली क्लास में। याद रखिएगा प्राचीन भारत के इतिहास की क्लास की वोटिंग करनी है और कल जो रात को दस बजे है उसमें आप सबको ऑनलाइन आना है। उससे पहले आप इकोनॉमी की क्लास तो पढ़ेंगे सही, ठीक है, उसके बाद हम दस बजे ऑनलाइन आएंगे, ठीक है साथियों। तो चले जी, तो आज के लिए इतना ही, मुलाकात करते हैं कल। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।